इनकी परिभाषा की सबसे पहली विशेषता यह है कि ये मनोवैज्ञानिक और नैतिकता पर आधारित है। हमने देखा कि इन्होंने अपनी परिभाषा में जो बात कही उससे एक तथ्य ये सामने निकल कर आता है कि इन्होंने एक तो मानसिक संतुलन की अवस्थाएँ बताई हैं कि साम्य की अवस्था को प्राप्त करना है, असाम्य की अवस्था को छोड़ देना है। दूसरी बात इन्होंने इच्छा के उत्पत्ति की बात कही है, यानी इन्होंने बात कही है कि आवश्यकता शून्यता की अवस्था को प्राप्त की जाए। आवश्यकता क्या होती है? बहुत सारी इच्छाएँ जो मन में उत्पन्न होती है, जब उनकी पूर्ति के लिए हमारे पास साधन होते हैं, जैसे मुझे आ, समोसा खाने का मन है और मेरे पास दस रुपये भी है, मैं खा सकती हूँ, तो कहीं ना कहीं वो मेरी आवश्यकता बन जाती है कि मुझे समोसा खाना है। तो ये छोटे से उदाहरण से हम समझ सकते हैं कि उन्होंने बात कही कि आवश्यकता शून्यता, आवश्यकता उत्पन्न ही ना हो, मानसिक दशाओं को ऐसे स्थिर रखा जाए कि इस तरह की आवश्यकता उत्पन्न ही ना हो। तो एक तो इनकी जो परिभाषा है वो मनोवैज्ञानिक भी है और दूसरी नैतिकता पर आधारित है, यानी इन्होंने बात कही कि आवश्यकता उत्पन्न ही ना हो या बहुत ज़्यादा हम भौतिकतावाद से प्रेरित ना हो, क्योंकि जब हम भौतिकतावाद से प्रेरित होंगे, हम एक दूसरे की देखा देखी करेंगे, कंपटीशन में हम उससे आगे निकलने की कोशिश करेंगे, तो कहीं ना कहीं हमको नैतिकता को किनारे रखना पड़ेगा। तो ऐसी कोई कंडीशन, ऐसी कोई स्थिति जीवन में आए ही ना, इसकी बात भी उन्होंने अपनी परिभाषा में कही है। इसलिए हम कह सकते हैं कि ये उनकी परिभाषा की एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि उन्होंने नैतिकता को भी अपने अर्थशास्त्र की परिभाषा में स्थान दिया है। इसी तरह इनकी जो दूसरी परिभा-, दूसरी विशेषता है इनकी परिभाषा की, वो कहते हैं कि यहाँ पर संतुष्टि को उन्होंने स्थान नहीं दिया है, बल्कि चिरंतन सुख को उन्होंने स्थान दिया है कि आप हमेशा आपकी मानसिक स्थिति जो है वो सुख की हो, चाहे आपकी आवश्यकता की पूर्ति हो या ना हो। दूसरी बात, इन्होंने आवश्यकता को तो स्टॉप कर दिया है, उत्पन्न ही ना हो ये मानते हैं। संतुष्टि को इन्होंने स्थान नहीं दिया है क्योंकि आवश्यकता शून्यता से तो ये स्पष्ट हो जाता है कि आवश्यकता कभी संतुष्ट होती ही नहीं है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया, मनुष्य की आवश्यकताएं अनंत हैं और उनकी पूर्ति के साधन सीमित हैं। तो सीमित सी जो साधन होते हैं उनसे हम अपनी सभी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाते और हम जीवन में कभी संतुष्ट हो ही नहीं पाते। इसलिए इन्होंने कहा है कि संतुष्टि पर ना जाए, चिरंतन सुख। आप अपने मानसिक अवस्था को इस स्थिति में रखें कि आपको चिरंतन सुख की प्राप्ति होती रहे।
अब क्योंकि ऐसा वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमने कौटिल्य की परिभाषा देखी ना, वहाँ पे हमने देखा कि वो भारतीय संस्कृति, संस्कार, नैतिकता सारी चीज़ों को साथ लेकर चलते हैं, तो बिल्कुल वैसे ही परिभाषा इनकी भी रही है, इसलिए ये सारी चीज़ें इनमें सम्मिलित हो गई हैं। बिल्कुल वैसा ही इनकी एक विशेषता ये है कि ये अर्थशास्त्र को आदर्शवादी विज्ञान मानते हैं। हालांकि सबसे अच्छी बात है कि प्राच्य भारतीय व्यवस्था के तहत इन्होंने जो परिभाषा दी है उसमें भी इन्होंने अर्थशास्त्र को विज्ञान माना ही है, लेकिन फिर भी ये आदर्शवादी विज्ञान मानते हैं, यानी कि ये मानते हैं कि ये धन की उत्पत्ति का कारण बताते हैं कि क्यों धन प्राप्त किया जाए, धन की जरूरत ही क्यों पड़े, क्यों प्राप्त किया जाए, है ना। तो वो सिर्फ आदर्श विज्ञान तक ही सीमित रहते हैं, वास्तविक विज्ञान वो नहीं मानते हैं। ये इनकी एक विशेषता है। उसके बाद एक विशेषता ये भी कही जा सकती है कि इन्होंने साम्य की अवस्था का वर्णन किया है। साम्य की अवस्था का वर्णन किया है मतलब समता का इन्होंने वर्णन किया है कि मनुष्य अपनी आवश्यकताओं को ऐसे सीमित रखे कि उसका जो मानसिक जो असंतुलन की अवस्था है उसको वो प्राप्त ना कर पाए और असाम्यता की जगह वो साम्य यानी कि सीमित जो उसके पास साधन है उनसे अपने वो सीमित आवश्यकताओं को संतुष्ट करे और कुल मिलाकर वो खुश रहे, ऐसा इनकी परिभाषाओं का मानना है। तो इनकी परिभाषाओं की ये सारी विशेषता है। लेकिन शुरू से ऐसा होता आया है कि जो भी अर्थशास्त्री जिन भी परिभाषाओं को देते हैं उनके आगे आने वाले अर्थशास्त्री या बाकी जो विचारक होते हैं कहीं ना कहीं उसमें कोई ना कोई आलोचनात्मक बिंदु ढूंढ निकालते हैं। वैसे ही प्रोफेसर जे के मेहता की परिभाषाओं की भी कई अर्थशास्त्रियों ने आलोचनाएं की हैं कुछ बिंदुओं के आधार पर। तो आइए देखते हैं वो कौन-कौन से बिंदु हैं जिनके आधार पर प्रोफेसर जे के मेहता के परिभाषाओं की आलोचना की जा सकती है। इसमें पहला बिंदु है, इनकी परिभाषा अव्यवहारिक और काल्पनिक सी लगती है। कहीं ना कहीं जब हम खुद सोचते हैं तो ऐसे लगता है कि कैसे आवश्यकताओं को सीमित किया जाए। अगर हम आवश्यकताओं को सीमित कर लें तो कब कई बार ऐसा लगता है कि जीवन जीने का अर्थ जो रहता है, यानी समाज में हम जब धन कमाते हैं तो हम सभी की एक इच्छा रहती है, एक तमन्ना रहती है कि एक बहुत अच्छी एक लाइफ स्टाइल रहे, बहुत अच्छा वो जीवन यापन करे। और ऐसे कंडीशन में ये कहना कि आवश्यकताएं शून्य कर ली जाएं, कोई भी आवश्यकता उत्पन्न ना हो, तो वास्तव में इसको फॉलो कर पाना या व्यवहारिक जीवन में उतार पाना कहीं ना कहीं नामुमकिन सा प्रतीत होता है।
आ, दूसरा एक आलोचनात्मक बिंदु ये भी हो सकता है कि ऐसा कहने से कहीं ना कहीं अर्थशास्त्र का अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है। अब अर्थशास्त्र तो धन का विज्ञान है, यहाँ पर तो हम धन संबंधी क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। हम अर्थशास्त्र में केवल उन्हीं क्रियाओं का अध्ययन करते हैं जिनका सीधा और प्रत्यक्ष संबंध धन प्राप्ति से होता है। अगर धन प्राप्ति हमारे लिए आवश्यक नहीं है, अगर हमारी कोई आवश्यकता ही नहीं है, हमको धन की जरूरत ही नहीं है, तो हम आर्थिक क्रिया करेंगे ही क्यों? तो यहाँ पर तो अर्थशास्त्र का अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है। उसी तरह इन्होंने कुछ ऐसे क्षेत्र अर्थशास्त्र के अंदर शामिल कर लिए हैं जिससे वास्तव में अर्थशास्त्र का जो क्षेत्र है वो कहीं ना कहीं धूमिल हो जाता है और नीति शास्त्र, धर्मशास्त्र, दर्शन शास्त्र, ये सारे शास्त्र ऐसी जगह एक बना के रखते हैं कि अर्थशास्त्र का अस्तित्व तो बिल्कुल समाप्त होता नजर आता है। क्योंकि जहाँ पर हम नीति शास्त्र, धर्मशास्त्र या दर्शन शास्त्र की बात करते हैं तो वहाँ पर हमारे पुरातन जो हमारे हमारी सांस्कृतिक विरासत, हमारे जो सामाजिक जो हमारी प्राचीन जो हमारी अवधारणाएं हैं, ये सब बात, नैतिकता वाली बात, धर्म वाली बात, ये सारी चीज़ें बीच में आ जाती हैं। तो यहाँ पर अर्थशास्त्र में इन सब क्षेत्रों को शामिल करना कहीं ना कहीं अनुचित दिखाई देता है। ठीक इसी तरह इन्होंने अर्थशास्त्र को आदर्श विज्ञान तो माना है, हमने विशेषता में भी पढ़ा कि अर्थशास्त्र आदर्श विज्ञान है, लेकिन कहीं ना कहीं वो वास्तविक विज्ञान भी है, ऐसा मानना है आलोचकों का। आदर्श विज्ञान है, ठीक है, क्योंकि वो बताता है कि किन किन कारणों से धन कमाना जरूरी है, लेकिन वास्तविक विज्ञान भी तो है ना, क्योंकि अर्थशास्त्र तो बताता है ना कि धन कहाँ कहाँ से आए। अभी हमने करारोपण की बात कही ना, तो बात तो वही हुई कि करारोपण से हमको धन प्राप्त होगा, उस धन को हम राज्य के आ, को सुचारू रूप से चलाने के लिए व्यय करेंगे। तो आदर्श विज्ञान तो है, एक बात सही है, लेकिन कहीं ना कहीं अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान भी है। तो ये कुछ ऐसे बिंदु हैं जिनके आधार पर आलोचकों ने जेके मेहता जी की परिभाषा की आलोचनाएं की हैं और इनके आगे आने वाले विचारकों ने भी अर्थशास्त्र के प्रति अपनी बहुत सी धारणाएं प्रस्तुत की है। आइए देखते हैं वे कौन-कौन से विचारक हैं जिन्होंने अर्थशास्त्र के संबंध में अपनी कुछ नई धारणाओं को अभिव्यक्त किया है। प्राच्य भारतीय विचारकों के बाद पाश्चात्य भारतीय विचारकों ने भी अर्थशास्त्र के विषय में अपने बहुत से मत व्यक्त किए हैं। अगर हम इनमें सबसे प्रमुख किसी विचारक की बात करें तो एडम स्मिथ का नाम सामने आता है, क्योंकि एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक भी कहा जाता है। इन्होंने अर्थशास्त्र को धन से जोड़कर अपनी परिभाषा प्रस्तुत की है और कहा है कि अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है। इसके साथ-साथ हम पाश्चात्य भारतीय विचारकों में एडम स्मिथ के अलावा मार्शल और रॉबिन्सन की परिभाषाओं का विश्लेषण भी करेंगे। वास्तव में बहुत से विचारकों ने इतने विचार अर्थशास्त्र के लिए प्रस्तुत किए हैं कि इनमें से किसी एक श्रेष्ठ परिभाषा का चयन कर पाना बहुत मुश्किल है। सभी विचारकों ने कुछ न कुछ नए बिंदु अर्थशास्त्र के प्रति अपनी परिभाषाओं में दिए हैं। जैसे हमने देखा कि एडम स्मिथ अर्थशास्त्र को धन का विज्ञान मानते हैं, उसी तरह मार्शल इसे कल्याण का शास्त्र मानते हैं। रॉबिन्सन की अगर बात करें तो वो दुर्लभता या सीमित साधनों का विज्ञान मानते हैं। इसी तरह इतनी सारी परिभाषाएँ हैं, इतने सारे मत हैं कि श्रेष्ठ मत का चयन करना कहीं ना कहीं मुश्किल लगता है। साथ ही बहुत से विचारकों ने, चाहे वो प्राच्य हो या पाश्चात्य भारतीय विचारक हो, इतनी परिभाषाएँ दे डाली है अर्थशास्त्र के लिए कि एक प्रोफेसर कीन्स ने तो यहाँ तक कह दिया है कि अर्थशास्त्र ने परिभाषाओं से अपना गला ही घोंट लिया है, इतनी परिभाषाएँ। ऐसे ही श्रीमती बूटन की अगर बात करें तो उन्होंने कहा है कि जब कभी छह अर्थशास्त्री मिलते हैं तो वहाँ पर सात मत प्रस्तुत हो जाते हैं। कहने का अर्थ यह है कि एक अर्थशास्त्री स्वयं ये नहीं समझ पाता है कि वास्तव में उसे अर्थशास्त्र की उसने क्या परिभाषा दी है और किन बिंदुओं को अपने अंतर्गत शामिल किया हुआ है। खैर, जो भी बात हो, लेकिन हमको अर्थशास्त्र का विश्लेषण करने के लिए किसी न किसी बिंदु पर पहुंचना है, किसी एक उपयुक्त परिभाषा का चयन करना ही है। तो यहाँ पर हम तीन विचारक जो है एडम स्मिथ, मार्शल और रॉबिन्सन, इनकी परिभाषाओं का हम यहाँ पर विश्लेषण करेंगे और ओवरऑल हम इनकी परिभाषाओं को चार भागों में बांटकर हम इनका विश्लेषण करेंगे, जिसमें पहली जो परिभाषा होगी वो होगी धन से संबंधित परिभाषा, दूसरी जो परिभाषा होंगी वो होगी कल्याण से संबंधित, तीसरी जो परिभाषा होंगी वो दुर्लभता से संबंधित या सीमितता से संबंधित, और चौथा हम जो अध्ययन करो, करेंगे वो विकास संबंधी परिभाषाएं होंगी। तो इन चार बिंदुओं के आधार पर हम अर्थशास्त्र का एक विश्लेषणात्मक अध्ययन करेंगे। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से ऐसे पाश्चात्य भारतीय विचारक थे जिन्होंने अर्थशास्त्र की धन संबंधी परिभाषाएं दी हैं। इसमें सबसे पहला नाम आता है एडम स्मिथ का। इन्होंने कहा है अर्थशास्त्र एक ऐसा विज्ञान है जो राष्ट्रों की संपत्ति की प्रकृति एवं कारणों की पड़ताल से संबंधित है। इस प्रकार यह धन का विज्ञान है। ठीक इसी तरह प्रोफेसर जे बी से ने कहा अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो धन की विवेचना करता है।
प्रोफेसर वॉकर की बात कहें तो उन्होंने क्या कहा है? अर्थशास्त्र ज्ञान की वह शाखा है जो धन से संबंधित है। तो ये तीनों ही विचारक अपनी परिभाषाओं में धन को एक महत्वपूर्ण स्थान देते हैं। अब इन धन संबंधी परिभाषाओं के अगर हम विशेषताएँ देखें तो कुछ मूल बिंदु निकल कर आते हैं, जैसे कि ये एक तो इन्होंने तीनों ने इसे धन का विज्ञान माना है, यानी अर्थशास्त्र जिन क्रियाओं का अध्ययन करता है कहीं ना कहीं वो धन से संबंधित होती है। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि अनार्थिक, यानी कि ऐसी क्रियाएँ जिनका धन से कोई संबंध नहीं है, उनको अर्थशास्त्र में कोई स्थान नहीं दिया जाना चाहिए। ठीक उसी प्रकार इसकी दूसरी विशेषता यह है कि इन्होंने राज्य के संबंध में धन का किस तरह से उपयोग किया जाए, इसका अध्ययन यहाँ पर उन्होंने किया है। सभी ने मनुष्य को गौण और धन को प्राथमिक स्थान दिया है। कहने का मतलब ये है कि मनुष्य धन के लिए है, ना कि धन मनुष्य के लिए। मनुष्य पृथ्वी पर जन्म लिया है, यानी उसका मुख्य कार्य है जीविकोपार्जन के लिए धन अर्जित करना, सुख सुविधाओं के लिए धन अर्जित करना। उसी तरह इन्होंने सबने अपनी परिभाषा में आर्थिक मनुष्य की कल्पना की है। एडम स्मिथ की बात करें तो उन्होंने स्पष्ट कह दिया धन का विज्ञान है। जेबी से की बात करें तो उन्होंने कह दिया है कि धन की विवेचना करता है। वॉकर की बात कर, कह, करें तो उन्होंने भी कह दिया है कि एक ऐसी शाखा है जो धन से संबंधित है, यानी कि कुल मिलाकर ये आर्थिक मनुष्य की कल्पना करते हैं, यानी मनुष्य वही है जो आर्थिक कार्य करता है, जो धन प्राप्त करने से संबंधित कार्य करता है वो मनुष्य है, ऐसी इनकी परिकल्पना रही है। वैसे ही इन्होंने ये माना है कि वास्तव में मनुष्य की समृद्धि, या दूसरे शब्दों में हम कहें तो व्यक्तिगत समृद्धि जो है उसी से राष्ट्र की समृद्धि संभव है। चलिए इनकी परिभाषाओं की विशेषताएँ हमने देखी। ओवरऑल सबने मनुष्य को द्वितीयक और धन को ही प्राथमिक स्थान दिया है, लेकिन इनके आगे आने वाले विचारकों ने इनकी परिभाषाओं की काफी आलोचना की। तो वो कौन-कौन से बिंदु हैं जिनके आधार पर धन संबंधी इन परिभाषाओं की आलोचना की जा सकती है? एक तो पहली बात, सबने धन पर आवश्यकता से अधिक बल दिया है। जैसे कि मैंने कहा कि लगभग सबकी विचारधारा ऐसे ही चल रही है कि मनुष्य ने पृथ्वी पर जन्म लिया है धन के लिए, धन जो है वो मनुष्य के लिए नहीं है, बल्कि मनुष्य जो है वो धन के लिए है। इतना अधिक बल भी धन पर देना शायद कहीं ना कहीं अनुचित है, क्योंकि धन ज़ाहिर सी बात है कि एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, लेकिन उसके बाद भी मनुष्य के जीवन में बहुत सारे ऐसे कार्य होते हैं जो उसको सुखी रखने के लिए, स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी होते हैं। तो उनको इन विचारकों ने कहीं ना कहीं द्वितीय स्थान दे दिया है। तो ये एक आलोचनात्मक बिंदु है। दूसरा, इन्होंने धन का प्रयोग बहुत संकुचित अर्थ में किया है। सभी विचारकों की परिभाषाओं का अगर हम विस्तृत विश्लेषण करते हैं तो हमको ये दिखाई देता है कि सबने माना है कि आराम, हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करके एक आरामदायक जीवन शैली, एक विलासितापूर्ण जीवन शैली को प्राप्त कर सकते हैं और इन्हीं सब सुख सुविधाओं को जुटाने के लिए हमको धन की आवश्यकता है। तो कहीं ना कहीं उनकी ये विचारधारा एक संकीर्ण सी मानसिकता, एक संकुचित सी मानसिकता को दिखाती है। क्या हम धन का प्रयोग सामाजिक कार्यों में नहीं कर सकते? क्या हम नैतिक कार्य नहीं कर सकते धन से? तो क्यों इतना संकुचित अर्थ दिया गया है कि आप अपनी सुख सुविधाओं के लिए, जीविकोपार्जन के लिए, बहुत अच्छी लाइफस्टाइल के लिए धन कमाना ज़रूरी है? उसके बाद अगर एक आर्थिक मनुष्य की, जैसे हमने विशेषता में देखा कि इन्होंने आर्थिक मनुष्य की कल्पना करी है, क्यों आर्थिक मनुष्य की ही कल्पना की जाए? मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज में वो रहता है, समाज से उसके बहुत सारे रिश्ते, बहुत सारे सुख दुख जो है, रिश्ते नाते जो है, वो समाज से जुड़े रहते हैं। तो क्या उसने पृथ्वी पर जन्म सिर्फ अर्थ की प्राप्ति के लिए, सिर्फ धन की प्राप्ति के लिए ले लिया है? आर्थिक मनुष्य ही क्यों, सामाजिक मनुष्य की कल्पना क्यों नहीं की उन्होंने? बिल्कुल वैसे ही इन्होंने अर्थशास्त्र के क्षेत्र को बहुत संकुचित कर दिया। तीनों ही परिभाषाओं का आप विश्लेषण करेंगे तो आप देखेंगे कि धन से संबंधित है, धन का शास्त्र है, धन का विज्ञान है। क्यों? अर्थ के जैसे मैंने बताया कि धन से आप धार्मिक कार्य नहीं कर सकते, धन से आप सामाजिक कार्य नहीं कर सकते, धन से आप संस्कृति की रक्षा के लिए कुछ नहीं कर सकते, धन से आप देश प्रेम के लिए कुछ नहीं कर सकते, ऐसा तो नहीं है। तो क्यों इतना संकुचित अर्थ दिया जाए कि धन मनुष्य के लिए है और मनुष्य धन के लिए है, बात यहीं पर खत्म क्यों की जाए? तो ये कुछ ऐसे बिंदु हैं जिनके आधार पर धन संबंधी परिभाषाएँ जिन्होंने दी हैं उनकी परिभाषाओं की आलोचना की जा सकती है। इतने प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों द्वारा अर्थशास्त्र की ऐसी परिभाषा जिस पर धन पर आवश्यकता से अधिक जोर दिया जाना, कहीं ना कहीं बहुत से विचारकों को ये बात खटक भी रही थी। वास्तव में देखा जाए तो इंग्लैंड के कुछ विचारक इस परिभाषाओं से, इन परिभाषाओं से इतने अधिक प्रेरित थे कि उन्होंने गलत अर्थों में इसका प्रयोग किया। वहाँ पर वो धन के प्रति इतने लालायित हो गए कि इसके लिए स्त्री और बच्चों का शोषण होने लगा। इसीलिए कुछ विचारक जैसे कार्लाइल, रस्किन, विलियम मॉरिस और चार्ल्स डार्विन ने इन परिभाषाओं की बहुत आलोचना की और धन पर इतना जोर देना एक घृणित कार्य माना उन्होंने।